एक जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल के सभी पक्षी हमेशा एक दूसरे का काफी साथ दिया करते थे। अभी उस जंगल में काफी ज्यादा ठंड का मौसम चल रहा था। जंगल में एक मीनू चिड़िया अपने पति मानो चिड़े और अपनी एक बेटी कोमल चिड़िया के साथ रहती थी। मीनू चिड़िया का परिवार पूरे ही जंगल में सबसे ज्यादा खुशहाल परिवार था। फिर एक दिन मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से कह रहा होता है।
मीनू चिड़िया, पिछले सालों के मुकाबले में इस साल कुछ ज्यादा ही सर्दी नहीं पड़ गई है हमारे जंगल में। हाँ ये तो तुम सही कह रहे हो मानू चिड़े, लेकिन अच्छा ही हुआ हमने ठंडी पड़ने से पहले ही कालू कौवे का ये घर किराए पर ले लिया, वरना आज ठंड के मौसम में हम क्या करते। हाँ लेकिन मीनू चिड़िया, मैं थोड़ा परेशान भी हूँ। देखो मेरा तो काम धंधा बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। लेकिन खैर छोड़ो, जो होता है अच्छे के लिए ही होता है। अब तुम एक काम करो, इस ठंड के मौसम में अपने हाथों की चाय तो पिला दो मुझे।
दूसरी तरफ प्रिया कौवी अपने घर में कालू कौवे से कह रही होती है।
कालू देखो, अभी घर में जितने दाने आ रहे हैं उससे घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है।
अरे भाई लेकिन प्रिया कौवी, मैं तो अपनी पूरी मेहनत कर रहा हूँ। देखो अभी सर्दी के मौसम की वजह से सभी का काम कम चल रहा है और देखो मैं क्या कर सकता हूँ इसके अलावा। और वैसे भी प्रिया कौवी, हमारा घर तो चल रहा है ना, हमें इतने दानों की जरूरत नहीं है।
अरे कालू देखो, तुम्हें दानों की जरूरत नहीं है पर मुझे तो है ना। तुम जो भी कम दाने कमा कर लाते हो उससे तो सिर्फ घर ही चलता है। उन दानों से मेरी तो कोई भी ख्वाहिश पूरी नहीं हो पाती है।
अरे भाई तुम्हें तो जितने भी दाने मिल जाएं तुम्हें तो कम ही लगते हैं। अच्छा छोड़ो भाई, अब तुम ही बता दो कि मैं तुम्हारे लिए क्या करूं।
अरे वो मैं सोच रही थी कि जो हमने मीनू चिड़िया और मानो चिड़ी को अपना घर किराए पर दिया हुआ है, हम उस घर का किराया बढ़ा दें मानो चिड़ी को बताकर।
पर प्रिया कौवी, मुझे नहीं लगता है कि वे मानो चिड़ा इससे ज्यादा दाने दे पाएगा, क्योंकि उसका काम भी अच्छा नहीं चल रहा है।
देखो कालू, वो सब हमारा मसला नहीं है, वो उस मानो चिड़े का मसला है। हम उससे बोल देंगे कि अगर तुम दाने दे सकते हो ज्यादा तो दे दो, वरना ये हमारा घर खाली कर दो, हम किसी और को अपना घर दे देंगे किराए पे जो हमें ज्यादा दाने देगा।
अरे लेकिन प्रिया कौवी, अब मैं तुम्हें क्या कह सकता हूँ, तुम मेरी कोई बात मानती कहाँ हो, तुम जो कहती हो वही मुझे करना पड़ता है। अब चलो हम चलते हैं उनके घर पर बात करने के लिए।
फिर अब वे दोनों मीनू चिड़िया और मानो चिड़े के घर पर आ जाते हैं।
अरे आओ आओ कालू कौवी, प्रिया कौवी, तुम दोनों बहुत ही अच्छे वक्त पर आए हो। मैंने अभी ही गर्मा गर्म चाय बनाई है, आओ तुम लोग भी पी लो।
अरे नहीं नहीं मीनू चिड़िया, हम दोनों ज्यादा देर के लिए नहीं आए हैं, बस हमें तुम दोनों से कुछ जरूरी बात करनी है।
हाँ हाँ बोलो कालू कौवे, क्या बात करनी है तुम्हें?
अरे वो मानो चिड़े, प्रिया कौवी ये चाहती है कि तुम लोग अब से इस घर के किराए के दाने एक गुना ज्यादा दो।
कालू कौवे, ये सब अचानक से क्यों कर रहे हो तुम? पहले भी हम लोग कितनी मुश्किल से दाना जमा करके दे रहे हैं तुम्हें। लेकिन मीनू चिड़िया, अब ये सब हमारा मसला तो नहीं है ना। लेकिन कालू कौवे, अभी तुम जरा रुको, जरा ये ठंड का मौसम खत्म हो जाए फिर मैं खुद ही तुम लोगों को दाने बढ़ाकर दे दूंगा, क्योंकि देखो अभी ठंड की वजह से मेरा काम बिल्कुल नहीं चल रहा है। नहीं भाई नहीं, मैं तुम्हारी बात नहीं सुन सकती हूँ। देखो अगर तुम दोनों ज्यादा दाने नहीं दे सकते हो तो अभी के अभी हमारा घर खाली कर दो। मगर प्रिया कौवी, अभी हम इतनी ठंड में अपनी बेटी को लेकर कहाँ पर जाएंगे? वो सब मैं नहीं जानती, तुम लोग कहीं पर भी जाओ।
बस फिर वे प्रिया कौवी मीनू चिड़िया के पूरे परिवार को उस ठंड में घर से बाहर निकाल देती है।
मीनू चिड़िया, ये देखो हमारे साथ क्या हो गया है, अब हम कहाँ पर जाएंगे? अब मानो चिड़े, हम कुछ नहीं कर सकते हैं। चलो अभी जब तक हम यहाँ पर हैं तो इस पेड़ के नीचे आग लगाकर बैठ जाते हैं।
फिर अब वे मानो चिड़ा बहुत ही मुश्किलों से आग लगाने का सामान लेकर आता है और फिर वो लोग आग जलाकर पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। दूसरी तरफ Kalu kauwa प्रिया कौवी से कह रहा होता है,
प्रिया कौवी, अब तो जो दाने आ रहे थे वो भी नहीं आएंगे, तुमने उनको घर से निकाल दिया है, अब तो ये घर खाली हो गया है, अब कौन रहेगा इसके अंदर?
कालू कौवे, तुम परेशान मत हो, मुझे एक चील का पता है, वे हमारे घर में रह लेगी और वे हमें ज्यादा दाने भी देगी। तुम यहीं रुको, मैं उस चील को लेकर आती हूँ।
बस फिर वे प्रिया कौवी अब उस चील के पास आ जाती है।
अरे भाई चील, देखो तुम्हें घर चाहिए था ना रहने के लिए, मैंने उस मीनू चिड़िया से अपना घर खाली करवा दिया है। अब वे घर पूरी तरह से खाली है, तुम वहाँ पर रह सकती हो। और मैंने पहले ही तुम्हें दानों के बारे में तो बता ही दिया था।
हाँ हाँ, मुझे पता है प्रिया कौवी, चलो मैं अपना सामान लेकर तुम्हारे साथ चलती हूँ।
फिर अब वे चील उस घर के अंदर अपना सारा सामान लेकर आ जाती है और प्रिया कौवी और Kalu kauwa भी अब अपने घर पर आ जाते हैं। अब वे चील अपने घर पर बैठी सोच रही होती है।
अरे ये दोनों तो बिल्कुल ही बेवकूफ लग रहे हैं, क्यों ना इन दोनों को पागल बनाया जाए। मुझे इनकी इस बेवकूफी का फायदा उठाना चाहिए, क्यों ना मैं दूसरी चील के साथ मिलकर इनके दोनों घरों पर कब्जा कर लूं।
फिर अब वे चील उस कालू कौवे और प्रिया कौवी को धोखा देने के बारे में सोच रही होती है और दूसरी तरफ मीनू चिड़िया और मानो चिड़िया के पास मीनू चिड़िया का भाई सोनू चिड़ा आ जाता है।
मीनू चिड़िया, तुम इतनी ठंड में अपने पूरे परिवार के साथ इस पेड़ के नीचे क्यों रह रही हो? अरे क्या बताऊं तुम्हें भैया जी।
बस फिर वे मीनू चिड़िया सोनू चिड़े को सारी बात बता देती है।
अरे तो फिर मैं तो बिल्कुल सही वक्त पर आया हूँ तुम्हारे पास। मैं तो यहाँ तुम्हारी मदद करने के लिए ही आया था। वो मैंने तुम्हें बताया था ना, मुझे अपने परिवार को लेकर दूसरे जंगल रहने के लिए जाना है, तो आज हम दूसरे जंगल जा रहे हैं और हमारा वे घर खाली पड़ा है, तो तुम लोग वहाँ पर रहने चले जाओ। मगर सोनू चिड़े, वो घर तो तुम किराए पर भी दे सकते हो। अरे नहीं नहीं मानो चिड़े, देखो मेरे पास तो सब कुछ है, मुझे किराए की कोई जरूरत नहीं है। अब तुम लोग समझो कि वो घर तुम्हारा हो गया है। सोनू चिड़े, मैं तुम्हारा कैसे शुक्रिया अदा करूं, तुम हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हो। कोई बात नहीं मीनू चिड़िया, तुम भी हमेशा सबकी मदद करती रहती हो और आज मैंने तुम्हारी मदद कर दी है।
फिर क्या था, अब वे मीनू चिड़िया उस सोनू चिड़े के घर में अपने परिवार को लेकर रहने चली जाती है।
देखा मानो चिड़े, जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है।
अब दूसरी तरफ वे चील अपने साथी दूसरी चील के पास आ जाती है।
अरे भाई चील, मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है।
अब वे चील दूसरी चील को भी सारी की सारी बात बता देती है।
ठीक है भाई, अब एक घर पर तुम कब्जा कर लेना और दूसरे घर पर मैं कर लूंगी। चलो अब हम उस कालू कौवे और प्रिया कौवी के पास चलते हैं।
फिर अब वे दोनों चीलें कालू कौवे के घर पर आ जाती हैं।
अरे भाई प्रिया कौवी, तुम्हारे लिए एक खुशखबरी है। देखो ये दूसरी चील है, ये तुम्हारे दोनों घर लेना चाहती है, वो भी दुगनी रकम में।
अब दुगनी रकम का सुनते ही वे लालची प्रिया कौवी बिना कुछ सोचे समझे ही हाँ कर देती है।
अरे प्रिया कौवी, तुमने उन्हें हाँ तो कर दी है, पर अब हम कहाँ रहेंगे?
कालू कौवे, तुम परेशान नहीं हो, वो सब मैंने सोच लिया है।
चलो भाई प्रिया कौवी, अब जल्दी से तुम अपने दोनों घर मेरे नाम कर दो ताकि मैं तुम्हें दुगनी रकम दे सकूं।
फिर वे प्रिया कौवी दुगनी रकम की खुशी में अपने दोनों घर उस चील के नाम कर देती है।
देखो भाई चील, अब हमने अपने घर तुम्हारे नाम कर दिए हैं, अब तुम हमें जल्दी से हमारे दाने दे दो।
अरे भाई कौन से दाने प्रिया कौवी, हमने तो तुम्हें बेवकूफ बनाया है। मैंने तुम्हें देखा था तो तुम बहुत बेवकूफ लग रही थी और तुम तो वाकई बहुत बेवकूफ निकली हो। अब ये घर हमारे नाम पर है, अब तुम हमारा कुछ नहीं कर सकती हो।
अरे ये सब क्या कर रही हो तुम चीलें?
हमने जो भी करना था वे हमने कर दिया है, अब तुम दोनों जल्दी से हमारा ये घर खाली कर दो।
अब वे दोनों चीलें मिलके कालू कौवा और प्रिया कौवी को उनके सामान के साथ उनके घर से बाहर निकाल देती हैं। अब इतनी ठंड में उन दोनों के पास रहने की कोई भी जगह नहीं होती है, इसीलिए वे दोनों मीनू चिड़िया और मानो चिड़े की लगाई हुई आग के पास आकर बैठ जाते हैं।
देख लिया प्रिया कौवी, तुमने मीनू चिड़िया और मानो चिड़िया के साथ बुरा करना चाहा और तुम्हारे साथ ही हो गया। देखो ये आग उन लोगों ने ही लगाई थी अपने रहने के लिए और आज तुम्हें यहाँ पर रहना पड़ रहा है। जो भी हुआ अच्छा ही हुआ, तुम्हें तुम्हारी गलती की ही सजा मिली है।
तो प्यारे दोस्तों, इसीलिए तो कहते हैं लालच का अंजाम काफी ज्यादा बुरा होता है।
ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। उस जंगल के सभी पक्षी अपने अपने खेतों में काम किया करते थे। जंगल के सभी पक्षी खेतों का अनाज बेचकर ही अपना गुजारा किया करते थे। सारे ही पक्षी काफी ज्यादा मेहनती थे, लेकिन उस जंगल में एक प्रिया कौवी और Kalu kauwa भी रहा करते थे। वे Kalu kauwa काफी ज्यादा आलसी और आराम पसंद था। बस इसी कारण से ही प्रिया कौवी को घर के साथ साथ खेत का भी सारा काम देखना पड़ता था। वे Kalu kauwa हर जगह पर बस रोजाना सोता ही रहता था और उसके पास कोई और काम ना था। फिर एक दिन प्रिया कौवी कालू कौवे से कहने लगती है,
पता नहीं, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा मैंने आखिरकार शादी ही क्यों की है, जब मुझे खुद ही घर का और अपने खेत का भी सारा काम अकेले ही देखना है, तो फिर मैंने तुमसे शादी क्यों की है। और तुम्हारे पास तो कोई काम है ही नहीं, सारा दिन बस पड़े सोते ही रहते हो और अगर कभी उठकर बैठते भी हो तो बस जंगल के सभी पक्षियों को देखते रहते हो और कोई काम नहीं है तुम्हारे पास।
प्रिया कौवी की ये बात सुनकर Kalu kauwa सोते से उठता है और प्रिया कौवी को कहने लगता है,
तुम्हें जरा सा भी सब्र नहीं होता है प्रिया कौवी। अभी तो मैं सोया था और तुमने वैसे ही मुझे आकर उठा दिया। तुम हमेशा ऐसा ही करती हो, मैं जैसे ही सोता हूँ वैसे ही आकर उठा देती हो।
अरे कालू कौवे, तुम कल रात से सो रहे हो और अब तो दिन हो गया है, तुम्हें तो कुछ भी शर्म नहीं है और तुम कह रहे हो कि तुम अभी थोड़ी देर पहले ही सोए हो। पूरा दिन गुजर चुका है कालू, तुम कुछ तो शर्म करो। मैं कब तक आखिर पूरे घर का और अपने खेत का ध्यान रखती रहूं? जंगल के सभी पक्षी तो सुबह सुबह से ही अपने खेतों में काम करने चले जाते हैं और तुम तो पूरा दिन ही सोते रहते हो।
अरे भाई, सोता भी हूँ तो मैं कौन सा तुम्हारी आंखें लेकर सोता हूँ। मेरी आंखें मैं उन्हें जब भी बंद करके सो जाऊं, मेरी मर्जी।
अच्छा, अगर ऐसी बात है तो फिर मेरी भी मर्जी है, आज मैं भी कोई काम नहीं करूंगी। अब तुम पड़े सोते रहो, जब भी तुम्हें भूख लगे उठकर खुद ही भोजन बनाकर खा लेना। मुझे भी बहुत ज्यादा नींद आती है, अब तो मैं भी सोने जा रही हूँ।
फिर ऐसा कहकर वे प्रिया कौवी भी सो जाती है। अब ऐसे ही दिन से शाम, शाम से रात और अब तो अगला दिन हो जाता है। प्रिया कौवी उठकर देखती है तो वे Kalu kauwa तो अभी भी सो रहा होता है। फिर प्रिया कौवी मजबूरन उठकर भोजन बनाती है और कालू कौवे के पास ले आती है।
उठो कालू कौवे, सुबह भी हो चुकी है, तुम कल से सो रहे हो, अब ये भोजन करो और जल्दी से खेत में काम करने के लिए जाओ। तुम्हारी वजह से मुझे भी गुस्सा आ गया था और कल से मैंने भी खेत का कोई काम नहीं किया है।
अरे मैंने कहा था तुम्हें कि काम ना करो तुम खेत का, बस तुम्हें तो मेरी बराबरी करनी थी ना, जभी तो तुमने काम नहीं किया।
ये बात सुनकर प्रिया कौवी नाराज होकर अपने खेत में काम करने के लिए आ जाती है। अब वहाँ पर सभी पक्षी भी उसे मिल जाते हैं।
अरे प्रिया कौवी, क्या हो गया है? तुम तो रोजाना ही अकेले खेत में काम करने के लिए आ जाती हो। कभी उस कालू कौवे को भी बोले जरा खेत में आकर काम करे, कितना आलसी है वो। अरे पक्षियों, मैं आप सबको क्या ही बताऊं, मैंने सब कुछ करके देख लिया है उस कालू कौवे के साथ, पता नहीं फिर भी उसका आलसीपन खत्म नहीं होता है।
हाँ हाँ प्रिया कौवी, हमें पता है वे Kalu kauwa बहुत कामचोर है, हम तो उसको बहुत पहले से जानते हैं।
लेकिन प्रिया कौवी, तुम्हें फिर भी कुछ ना कुछ तो करना ही होगा, वरना तो तुम ऐसे ही सारी जिंदगी अकेले काम करती रहोगी।
फिर अब ये सब बात करने के बाद सभी पक्षी अब अपने अपने कामों में लग जाते हैं। अब जब शाम होने पर वे प्रिया कौवी वापस अपने घर पर आती है तो Kalu kauwa तो अभी भी सो रहा होता है और उसका घर भी पूरा खुला पड़ा होता है। ये देखकर प्रिया कौवी को काफी गुस्सा आ जाता है।
अरे कालू कौवे, तुम्हें क्या मेरा बिल्कुल भी एहसास नहीं है? तुम सारा दिन पड़े सोते रहते हो और मैं सारा दिन काम करती रहती हूँ। अब बस बहुत हो गया है, अब अगर कल से तुम काम पर नहीं गए तो देखना मैं जंगल के कुएं में कूदकर अपनी जान दे दूंगी।
अरे यह कैसी पागलों जैसी बात कर रही हो तुम, एक काम ना करने के चक्कर में तुम अपनी जान दे दोगी क्या?
कालू कौवे, मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ, अगर कल तुम काम पर नहीं गए तो देखना मैं ऐसा ही करूँगी।
फिर ऐसे ही अब अगले दिन वे प्रिया कौवी सुबह सुबह उस कालू कौवे को काम के लिए उठाने लगती है।
उठो कालू कौवे, जल्दी उठो, तुम क्या समझ रहे थे कल क्या मैं तुमसे मजाक कर रही थी? चलो जल्दी से उठो और काम पर जाओ।
मैं तुम्हारी इन धमकियों से डरने वाला नहीं हूँ, जाओ भाई जाओ, तुम्हें जो भी करना है करो।
अब कालू कौवे की ये बात सुनकर वे प्रिया कौवी गुस्से में कुएं के पास आ जाती है और उस प्रिया कौवी को देखने के लिए Kalu kauwa भी उसके पीछे पीछे आता है। फिर Kalu kauwa देखता है कि प्रिया कौवी तो सच में खड़ी होती है उस कुएं के अंदर कूदने के लिए। बस ये देखकर Kalu kauwa जल्दी से खेत में काम करने के लिए चला जाता है। कालू कौवे के खेत में जाने के बाद प्रिया कौवी वापस अपने घर में आ जाती है और घर का काम करने लगती है। दूसरी तरफ वे Kalu kauwa खेत में एक बड़ा दरख्त देखता है और उसके नीचे छांव में आराम करने लगता है।
ये प्रिया कौवी क्या समझती है कि अगर ये मेरे को खेत में भेज देगी तो क्या मैं यहाँ पर आकर काम करूँगा? नहीं भाई नहीं, मैं तो यहाँ पर भी आराम कर सकता हूँ।
ऐसा कहकर वे Kalu kauwa अब वहां पर ही सो जाता है। अब दोपहर होने पर प्रिया कौवी कालू कौवे के लिए अच्छा सा भोजन बनाकर खेत में लेकर आती है, लेकिन वे देखती है तो Kalu kauwa तो वहां पर भी सो रहा होता है। अब ये सब देखने के बाद प्रिया कौवी के पास सभी पक्षी भी आ जाते हैं।
अरे भाई प्रिया कौवी, ये Kalu kauwa ऐसे नहीं समझने वाला है, बहुत ढीठ है ये।
हाँ प्रिया कौवी, अब हमें इस कालू कौवे को सबक सिखाना ही होगा। अच्छा वो कैसे मीनू चिड़िया? अब तुम एक काम करो, उस कालू कौवे को कुछ दिनों के लिए अकेला छोड़ दो और तुम मेरे घर पर रहने के लिए आ जाओ। जब उसे खाने के लिए भोजन नहीं मिलेगा तो फिर वे देखना अपने लिए खुद ही सारा काम करेगा, फिर उसे अपनी गलतियों और जिम्मेदारियों का एहसास भी हो जाएगा।
हाँ भाई, मीनू चिड़िया बिल्कुल सही कह रही है। हम इस तरह से ही कालू कौवे को सबक सिखा सकते हैं।
ठीक है भाई, ऐसा भी करके देख लेते हैं। अब मैं आज रात ही उसे बता दूंगी कि मैं कल से मीनू चिड़िया के घर पर रहने के लिए जा रही हूँ।
फिर अब सभी पक्षी अपने अपने कामों में लग जाते हैं और वे प्रिया कौवी अपने घर पर आ जाती है। अब रात होने पर जब वे Kalu kauwa खेत से वापस घर पर आता है तो प्रिया कौवी उस कालू कौवे को भोजन देकर कहने लगती है,
बस कालू कौवे, अब बहुत हुआ। अब देखो, अब मुझे तुम्हारे से कोई भी बात नहीं करनी है। अब मैं तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ मीनू चिड़िया के घर पर रहने के लिए। अब मैं तुम्हारी जिम्मेदारियां नहीं उठा सकती हूँ। इस तरह से नहीं होता है कि सारा काम मैं ही करती रहूँ और तुम बस आराम करते रहो। मैंने आज भी देखा था तुम खेत में आराम कर रहे थे, काम नहीं किया तुमने आज भी। अब अगर तुम्हें काम करने का मन हो तो ही तुम मुझे वापस लेने के लिए आना, वरना तुम मुझे लेने मत आना।
लगता है ये प्रिया कौवी गुस्से में है, जब ये ऐसी बातें कर रही है। छोड़ो, मैं इसकी बातों पर ध्यान ही नहीं देता हूँ।
बस फिर अब वे दोनों अपने घर में सो जाते हैं। अब अगले दिन वे प्रिया कौवी कालू कौवे के उठने से पहले ही सुबह सुबह अपना सामान लेकर मीनू चिड़िया के घर पर रहने चली जाती है। अब दोपहर हो जाती है, कालू कौवे को भूख लग रही होती है। Kalu kauwa उठकर देखता है तो घर में तो प्रिया कौवी नहीं होती है। वे Kalu kauwa प्रिया कौवी को खेत में देखने जाता है तो प्रिया कौवी तो खेत में भी नहीं होती है और वे खेत भी सूख रहा होता है। तभी कालू कौवे को प्रिया कौवी की रात वाली बात याद आ जाती है। ये बात सोचकर Kalu kauwa काफी ज्यादा उदास और परेशान हो जाता है और वापस अपने घर पर आ जाता है। फिर अब कालू कौवे के पास कोई काम नहीं होता, इसीलिए वह सो जाता है। अब अगले दिन वे Kalu kauwa सुबह सुबह जल्दी उठता है और अपना पूरा घर साफ करता है और अपने लिए बहुत ही मुश्किलों से भोजन बनाता है और उसे खाने लगता है।
ये भोजन कितना बेकार बना है। वे प्रिया कौवी होती थी तो कितना स्वादिष्ट भोजन बनाती थी मेरे लिए।
अब भोजन करने के बाद वे Kalu kauwa अपने खेत में आ जाता है। वे Kalu kauwa खेत में देखता है तो उसका खेत पूरा खाली पड़ा होता है और जो कुछ अनाज लगा होता है वो भी सूख रहा होता है। फिर वे Kalu kauwa जल्दी से पूरे खेत की सफाई करता है और उस खेत में पानी डालता है और बीज डालता है। अब ऐसे ही पूरा दिन खेत में मेहनत करने के बाद रात में Kalu kauwa घर अपने वापस आ जाता है। घर आने के बाद भी अब उस कालू कौवे को अपने हाथ का बेकार सा बना भोजन खाना पड़ रहा होता है। उसे प्रिया कौवे की बहुत याद आ रही होती है। वे Kalu kauwa भोजन खाकर लेट जाता है और सोचने लगता है,
वैसे मुझे पता है प्रिया कौवी मेरा वहाँ पर इंतजार कर रही होगी। वैसे भी अब मुझे यकीन हो गया है कि मैं प्रिया कौवी के साथ बहुत गलत करता था। आज मैंने सारा दिन काम किया है तो मुझे पता चल गया है कि रोजाना कितनी मेहनत लगती है। अब मैं भी हर काम में प्रिया कौवी का हाथ बटाया करूंगा। अब मैं कल सुबह जाकर उस प्रिया कौवी को वापस घर पर ले आऊंगा और हम खुशी खुशी रहेंगे।
फिर अगले दिन से ही वे Kalu kauwa प्रिया कौवी को अपने घर पर ले आता है और Kalu kauwa अब बिल्कुल सुधर जाता है और सारे काम करने लगता है। बस ऐसे ही उनकी जिंदगी में अब सब कुछ ठीक हो जाता है।